तो क्वेश्चन है, अनाथालय को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? Option A greater, option B shelter, option C whisk या फिर ऑप्शन डी ऑर्फनेज। तो इसका आंसर गेस करने के लिए आपको दी जाता है पांच सेकंड का समय। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ऑर्फनेज। अनाथालय को अंग्रेजी में ऑर्फनेज कहा जाता है। तो कि इससे पहले आपको इसका मीनिंग पता था? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे अधिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को Subscribe जरूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। हमारी मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Help hai beta देखते रहिए और सीखते रहिए। धन्यवाद।